नमस्कार दोस्तों, Cricket Uncut DS10 में आज हम चर्चा करेंगे net run rate की net run rate क्या होता है, इसकी उप्योगिता क्या है और इसके calculations के बारे में आपकी सहुलियत के लिए मैंने इस वीडियो को साथ हिस्सों में divide कर दिया है ताकि जो चीज़ें आप पहले से जानते हैं उसको skip करके आगे बढ़ जाएं तो बिना देरी किये हम शुरू करते हैं इस पूरे वीडियो में हम team A का net run rate calculate करेंगे team A का पूरे tournament के दौरान net run rate रहेगा team A के दौरा बनाया गया run rate और उसके खिलाफ 6 के run rate से run बनते हैं तो team A का net run rate रहेगा 7-6 यानि की plus 1 और किसी और tournament में team A 5 के run rate से run बनाती है और उसके खिलाफ 5.5 के run rate से run बनते हैं तो team A का net run rate रहेगा 5-5.5 यानि-0.5 तो net run rate plus भी हो सकता है, minus भी हो सकता है अब देख लेते हैं इसकी उपयोगिता कहा है देखे टेस्ट मैचेस में इसकी कोई उपयोगिता नहीं है वन डे और टी ट्वेंटी में उपयोगिता है उन टूर्नमेंट्स में जहां पे तीन या उससे जादा टीमें हिस्सा ले रही है और नेट रंडेट पिक्चर में आता यानि कि play-offs में, semi-final में, quarter-final में जाएंगी और वहाँ पे पहुँचने के बाद भी दो या दो से अधिक team में अगर बराबर points पे होती हैं तो किस team का मुकाबला किस team से होगा चलिए हमने बात कर ली net run rate की उपयोगीता की अब बात कर लेते हैं कैसी चीज की जिसकी उपयोगीता किर्केट में बहुत है run rate की net run rate जानने से पहले run rate जान लीजिए run rate का formula बहुत simple होता है runs divided by over runs को overs से divide कर दीजिए और ये formula बहुत simple होता है जब तक overs जो है वो round figures में हो जैसे 10.0, 18.0 लेकिन जब round figure से अला घटके 10.1, 18.2 इस तरह आ जाता है तो थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए किस तरह calculations करने हैं तो 70 run बने exactly 10 over में run rate जाएगा 7 runs per over 18 over में 90 run बने 90 divided by 18 5 runs per over लेकिन अगर 70 run बने है 10.1 over में तो ध्यान रखिए कि उसे 10.166 से divide करना है 10.1 से नहीं और उसका कारण ये है कि एक ball जो होती है वो 0.1 over नहीं होती 10 गेंदों का over होता तो 0.1 over होती एक ball लेकिन अब होती है 1 by 6 over यानि कि 0.166 इसी logic पे चलते हुए 0.2 को हर समय convert कर ये 0.333 से 0.3 को 0.5 से 0.4 को 0.666 से और 0.5 को 0.833 थे तो एक चीज़ ध्यान दीजी ये 10.1 10.2 ये notation से cricket के लेकिन mathematics में इनको change करना जरूरी है इसका screenshot ले लीजे और जब भी calculation करना हो run rate का तो इसी formula से कीजे इनको change कर लीजे और भी exact जाना है आपको तो एक formula में यहाँ पे display कर रहा हूँ इसे calculator में exactly ऐसा का ऐसा डालिए तो आप बिलकुल points में run rate का calculation correctly कर सकेंगे हमने run rate का calculation कर लेते हैं net run rate का net run rate का calculation जैसा मैंने बताया था team A के लिए कर रहे हैं हम पूरे tournament में team A के द्वारा बनाया गया run rate माइनस team A के खिलाफ बनाया गया run rate तो team A के द्वारा बनाया गया run rate होता है team A के total runs tournament में divided by total overs और minus कर दीजे उसे team A ने जित्ते runs दिये उसको divide कर दीजे team A ने जित्ते over किये इसको और open कर लेंगे simplify कर लेंगे हर एक match के runs ले लेंगे जैसे r1 plus r2 and so on over 1 plus over 2 and so on और जो team A ने runs दिये हैं उसको ra run against ra1 plus ra2 and so on और team A ने जो over किये हैं O B 1 overs bold first match में plus O B 2 यह जो numbers हैं वो match number है अच्छा यह तो हो गई calculation वाली बात इसके अलावा आपको और कुछ एक चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा calculations तो easy है कुछ खास बात नहीं है आप वहाँ पे उसके credit में runs और over डालते जाएए इस formula में और आपका net return rate निकलता जाएगा खास चीज यह है कि जब तक डगवर्थ लूइस नहीं लगा है जब तक डगवर्थ लूइस नहीं लगा है तब तक आपको यह उपर वाले जो runs हैं यह जित्ते बने हैं उत्ते ही आ जाएंगे overs कभी change हो सकते हैं कभी नहीं हो सकते तो कब change होते हैं कब नहीं होते यह बता देता हूँ और अभी हम चर्चा कर रहे हैं डगवर्थ लूइस के बिना डगवर्थ लूइस आएगा तब हम उसकी बात करेंगे तो यह जो runs हैं वो तो same हो गए overs की बात करते हैं दोनों टीमों ने 50-50 over खेले किते विकेट हैं आप दोनों के credit में 50-50 over डाल दीजें इसके अलावा दूसरी टीम बैटिंग करने आई है और उसने successfully chase कल यानि match जीत लिया है तो 40 over में जीता है 50 over के match में तो 40 credit कर दीजे उसके overs run same रहेंगे 14 over 14 over में जीता है 2020 match में तो 15-14 जित्ते वी over में जीता है वही credit करना है अब आती है तीसरी चीज़ जो की है सबसे ज़्यादा जरूरी और वो चीज़ यह है कि पहली betting आई है दूसरी betting आई है जीत हुए हार हुए या tie हुआ है सबी situations में अगर team all out होती है तो ज है तो 20 over credit कीजिए जैसे कोई team 14th over में out हो जाती है all out हो जाती है तो वहाँ पे हमें 20 over credit करना है और उसी तरह one day में अगर team 40 over में all out हो जाती है तो वहाँ पे हमें 50 over credit करना है यही एक मात्र rule है जो सबसे ज़्यादा जरूरी है इसके अलावा भी अगर कोई situations होंगी तो examples के साथ हम लेते जाएंगे डगवर्त लूइस की चर्चतब करेंगे जब उसकी examples लेंगे और अब हम शिरू करते हैं examples यहाँ पे हम team A का tournament के दौरान net run rate calculate करेंगे उसमें सारी situations को ले लेंगे team A हमारी team रहेगी जिसका हम net run rate calculate करना है और team O opposition team और team रहेगी जो कि बदलती रहेंगी टीम वन पहले बेटिंग करने वाली team है और team 2 दूसरी बैटिंग करने वाली टीम है तो चलिए टीम है पहला खेलती है पहले बैटिंग करती है और 250 रंस बनाती है 50 OVRS में और टीम ओ जो है वो 251 रं बनाके मैस जीद जाती है लेकिन के वल 40 OVR में तो टीम ऐ जो है उसके हमें same to same run or over लेने है team O जो है उसके हमें runs तो same to same लेना है और overs भी same to same लेना है क्योंकि यह team उतने run बना के जीद गई है अब हमें calculate करना है इस match में net run rate और अब तक series में net run rate जो इस match का net run rate रहेगा वही series का net run rate हो जाएगा तो इस match का net run rate रहेगा 5-6.275 यानि की minus 1.275 net run rate रहेगा team A का पर एक चीज बता देता हूँ अभी आप calculation में बहुत जादा मत उलजिए सिर्फ आप यह देखिए कि runs और over कित्ते credit हो रहा है दगवर्त Lewis नहीं लगा है तो runs तो same रहेंगे overs में खास तोर पे देख लीजिए दूसरा मैच आता है team A की फिर से पहली बैटिंग आती है वो 350 runs बनाती है 50 overs में और इसके जवाब में team O बनाती है 300 run 45 over में और all out हो जाती है तो अब देखिए यहाँ पर all out हो गया तो यहाँ पर 45 ए इसको 50 कर लेना है बाकी सारी चीज़े सेम रहेंगी यानि team A के overs or runs same to same credit कर दीजिए team O के runs वो भी same to same credit कर दीजिए बस 45 को 50 में change कर लीजिए इस match का net run rate team A के लिए रहेगा plus 1 लेकिन इस चीज़ का कोई महत्व नहीं है individual match का net run rate का कोई महत्व नहीं है वो पूरे सीरीज में चलता जाता है उसका महत्व होता है और सारे calculation आपको स्क्रीन पर दीख रहे है यहाँ पे हमने दोनों match हों के runs add कर लिए दोनों team हों के और overs देख लिए overs को add कर लिया opposition ने कित्ते रहन बनाए उनको add कर लिया और opposition को कित्ते over खिलाए गए वो add कर लिया और answer आजाता है दो match के बाद net run rate होता है minus 0.122 तो तीसरा match बिड़ा interesting है तीसरे match में जीतने वाली team भी all out हो गई है टीम यहने फिर से पहली betting की 350 runs बनाए 45 over में all out हो गई इसके जवाब में team O तो ने 250 runs बनाए 35 over में वो भी all out हो गई runs तो दोनों के same to same लेने है overs दोनों के 35 और 45 नहों होते हुए 50-50 over credit करना है यहाँ पे हमारे formula में अब क्या करना है इस match का individual net run rate team A के लिए रहेगा plus 2 लेकिन उसका कोई खास महत्व नहीं है लेकिन अब हमें क्या करना है तीनों match के run add कर दीजिए team A के opposition के add कर दीजिए overs calculate कर दीजिए plus कर दीजिए उनको तो जो answer आएगा वो आएगा plus 0.612 अब team A का net run rate हो जाएगा plus में plus 0.612 चलिए अब चोथा match ले ले लेते हैं चोथा match हो गया tie पहले बैटिंग आई opposition की team O की उसने बनाए 275 runs 42 overs में जिसके जवाब में 48.5 over में हमारी team team A 275 run बना लिए अब दोनों team हों के runs तो exactly उत्ते ही देने पड़ेंगे और overs हैं चूंकि दोनों team है all out हुई है overs 50-50 कर लीजिए इस match का individual जो net run rate रहेगा plus 0.462 अब इसके बाद हम examples लेंगे डगवर्ट लूइस के उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा देखिए डगवर्ट लूइस में बहुत सारी conditions आ सकती हैं लेकिन दो conditions अकर आपने सीख ली तो आप बागी conditions को भी अच्छी तरह solve कर सकते हैं तो वो matches जिसमें interruption होता है नया target दिया जाता है और एक ऐसे matches होते हैं जहां पर match रूख जाता है और बारिश इतनी तेज होती है कि बापिस match नहीं हो सकता फिर डगवर्ट लूइस से जीत और हार का फैसला किया जाता है आपने अगर इन दोनों situations को समझ लिया तो बाकी situations को easily समझ लेंगे चलिए सबसे पहले discuss करते हैं उन matches में जिसमें interruption होता है और डगवर्ट लूइस लगा है तो पहली team ने batting की किते run मनाए कोई मतलब नहीं है दूसरी team का interruption जहां पे हुआ पीछा करते हुए वहाँ पे किते run थे किते wicket थे इससे कोई मतलब नहीं है डगवर्ट लूइस ने एक revised target दिया revised overs दिये तो जो revised target था उसमें से एक run कम कर दीजे वो team 1 का runs हो जाएंगे इसके अलावा जितने revised over दिये हो गया है टीम अगर revised over से पहले all out हो जाती है तो वो हारेगी या tie होगा तो वहाँ पे run तो उतने ही लेने है overs जो है वो revised overs के बरावर लेने है अगर वो पहले जीत जाती है तो जितने over में जीती है उतने overs लेने है runs सेम रहेंगे और अगर exactly उतने ही over तक खेलती है तो जीते हारे या tie हो run तो उतने ही लेने है और overs भी जितने revised overs है उतने लेने है चलिए अब एक example लेते है team O ने कितने भी run बनाए हमें कोई मतलब नहीं है team A की betting आई उनका interruption हुआ कहाँ पे हुआ कितने रन थे हमें कोई मतलब नहीं revised target दिया गया team A को यानि दूसरे नंबर पर betting करने आई team को revised target दिया 250 run बनाई है आप 40 over में तो 249 यानि एक run कम हो जाएगा team O का runs और overs हो जाएंगे जितने revised over यानि 40 over और वहाँ पे team A ने चुकि 200 run ठीक 40 over में बनाए तो वहाँ पे हम 40 overs ले लेंगे इसके अलावा इस match का individual match का net run rate रहेगा plus 0.025 बहुत कम और इस match के बाद पाँचवे match के बाद team A का net run rate हो जाएगा plus 0.385 चलिए अब डगवर्द Lewis की दूसरी situation देख लेते हैं पहली team ने आकर betting की कुछ भी run बनाए उससे हमें कोई मतलब नहीं है दूसरी team ने run का पीछा किया और एक stage पर आके game रुक गया और वहाँ पे फिर बारिश इतनी होई कि game चालू ना हो सका तो वहाँ पे देखा जाएगा कि team 2 के पास कितने overs बचे थे, कितने wickets बचे थे इन दोनों का combination देखने के बाद एक par score निकाला जाएगा वो par score जितना होगा वो team 1 के runs डाल दिये जाएंगे और जो overs जहाँ पे match रुका है वो team 1 के overs रहेंगे team 2 के भी इतने overs रहेंगे team 2 ने जितने runs बनाए हैं वो उत्ते ही रहेंगे यहाँ पे एक difference है इंटरप्शन में हम target में से minus 1 कर देते थे लेकिन यहाँ पे minus 1 नहीं करेंगे जो par score मिलेगा वही team 1 का score हो जाएगा overs दोनों के सेम रहेंगे जहाँ पे second batting करने आई team के overs थे उत्ते रहेंगे और runs जो हैं 180 होना था 180 runs दे दिये हमने team A को किते हो रहें 35 overs में और team 2 के 200 runs बन गए थे 35 overs में यहाँ पे team 2 जीद गई 20 रनों से लेकिन यहाँ पे net run rate जो उस individual game का था वो था minus 0.571 team A के लिए और इस पूरे tournament में जो net run rate रहा वो रहा plus 0.263 team A का तो दोस्तों यह था वीडियो हमारा net run rate के उपर अगर कोई सवाल है तो प्लीज पूछ लिजे like, share, comment करिए और अगर यह वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए मेरे तो प्लीज आगर और आपर अगरा वाधर अग्सW साथ कर लोगा है अगरा, प्लीज जबे आगरे तो यह वीजए